एक घने जंगल में एक बंदर और एक हाथी रहते थे। हाथी बड़ा शक्तिशाली था, वो बड़े-बड़े पेरों को एक ही जटके में उखार देता था। बंदर काफी दुबला पतला लेकिन वो बड़ा ही फुर्तिला और तेज था। दिन भर बंदर जंगल के पेरों पर उच्छल कूद करता रहता था। बंदर और हाथी दोनों को ही अपने गुनों पर बड़ा ही घमंड था। दोनों ही एक दूसरे से खुद को ज्यादा अच् दोनों में हमेशा बहस होती रहती थी। उसी जंगल में एक उल्लू भी रहता था, जो अक्सर बंदर और हाथी की हरकते देखाता था। वो इन दोनों के लड़ाई जगडे से परेशान हो गया था। एक देनुस उल्लू ने उन दोनों से कहा, जिस तरह तुम दोनों थी दोनों को उल्लू की बात अच्छी लगी। दोनों ने फिर एक साथ पूछा, इस प्रतियोगिता में क्या करना होगा। उल्लू ने कहा, इस जंगल को पार करने पर एक दूसरा जंगल आता है। जहां पर एक काफी पुराना पेर है, जिस पर एक सोने का फल लगा हुआ है। तुम दोनों में से उस सोने के फल को जो पहले लाएगा, उसे ही इस प्रतियोगिता का विजेता बनेगा और असल माइनों में सबसे शक्तिशाली कहलाएगा। उल्लू की बात सुनते ही बंदर और हाथी बिना कुछ सोचे समझे दूसरे जंगल की तरफ निकले। ने मजबूत सून से उखार फेकता। थोड़ी ही देर में हाथी और बंदर उस जंगल से बाहर निकल गए। इस जंगल से दूसरे जंगल के बीच के रास्ते में एक नदी बहती थी। उसे पार करने के बाद ही दूसरे जंगल में पहुचा जा सकता था। बंदर ने फिर स नी सून से उसे पकड़ कर पानी के बाहर निकाल दिया। हाथी की इस व्यवहार को देखकर बंदर काफी हैरान हुआ। उसने विनम्ल होकर हाथी को अपनी जान बचाने के लिए धन्यवाद कहा और अपनी हार मानते हुए हाथी को ही आगे का सफर तै करने के लिए कहा। ब हाथी के पीठ पर बैठ गया। इस तरह दोनों ने नदी पार कर ली और दूसरे जंगर में पहुंच गए। फिर दोनों ने मिलकर सोने के लगे हुए फल वाले पेर को भी खोज निकाला। सबसे पहले हाथी ने अपनी अपनी सून्ट से उस पेर को गिराना चाहा, लेकिन व एक बार कोशिश करके देखता हूँ। बंदर फूर्ती से उस पेर पर चलने लगा और उस डाली पर पहुँच गया जहां पर सोने का फूल लगा हुआ था। उसने वह फल तोड़ लिया और पेर के नीचे उतर गया। इसके बाद दोनों वापस नदी पार करके अपने जं साथ कहा, उलू दादा, अब हमें विजेता का नाम जानने की आवश्यक्ता नहीं है। इस प्रतियोगिता को हम दोनों ने मिलकर पूरा किया है। हमें ये समझ में आ गया है कि हर किसी का गुण अपने आप में अलग और खास होता है। हमने ये भी फैसला किया है कि आगे से अब हम कभी भी इस बात पर बहस भी नहीं करेंगे और मित्ल की तरह इस जांगल में रहेंगे। उलू को बंदर और हाथी की बात सुनकर काफी खुशी हुई। उसने दोनों से कहा, मैं तुम्ही यही समझाना चाहता था कि सभी एक दूसरे से अलग होते हैं। अलग अलग गुन और शक्तियां ही हमें एक दूसरे की मदद करने के काबिल बनाती हैं। साथ ही हर किसी की अपनी कमजोरियां भी होती हैं, इसलिए एक दूसरे के साथ मिलकर रहना ही सबसे अच्छा होता है। उसी दिन से हाथी और बंदर दोनों मित्र हो गए और वो जंगल में खुशी खुशी रहने लगे। कहानी से सीख हमें एक दूसरे के गुनों और शक्तियों का सम्मान करना और आपस में मिल जुलकर रहना चाहिए।